नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक दो तीन और चार फरवरी के लिए दैनिक राशी फल आए शुरू करते हैं और देखते हैं आप का आने वाला दिन कैसा रहेगा पहली राशी लेते हैं एरीस यानि मेश राशी म मेश राशी आपके लिए एक जनवरी का दिन इमेजनरी दिन रहेगा इस दिन आप कलपना शीलता की पराकाष्ठा पर होंगे इस दिन आप यह सोचेंगे कि आप कहां कहां तक सक्सेस पा सकते थे और कहां कहां तक सक्सेस आपने नहीं हासिल करी आपकी यह जो इमेजिनेश से भी बड़ा है आपको जरूरत है तो सिर्फ थोड़ा सा ध्यान देने की अगर आप कोई लक्ष को बनाते हैं और उस पर काम करना शुरू करते हैं तो बीच में ही मेश्राशी आप पीछे हड़ जाते हैं उससे विचलित हो जाते हैं अगर आप चीजों से विचलित ना हो त लेकिन इस दिन आपको लोगों का सहयोग प्राप्त नहीं होगा एकला चलो रेक की नीति पर चलें ज्यादा लोगों से अपेक्छाएं ना करें अगर आप अपेक्छाएं करेंगे और वे तूटेंगी तो आपको नुकसान होगा मानसिक तोर पे नुकसान होगा आप आहत ह इसलिए अपने confidence को बनाय रखें दो फरवरी को और स्वयम पर भरोसा रखें जब आप स्वयम पर भरोसा रखें कारे को शुरू करेंगे तो लोग आपकी मदद को स्वता ही आ जाएंगे आपको पूछना या बुलाना नहीं पड़ेगा तीन फरवरी के दिन आपकी धार्मिक भावनाय हाला की बढ़ी चड़ी रहेंगी लेकिन उन सब के बावजूद आप अपने आपको एक सक्छम व्यक्ति की तरह दिखाने में काम्याब रहेंगे आप अपनी च्छमता को सही तरीके से इस्तेमाल भी कर पाएंगे और दूसरे लोगों तक ये संदेश प्रेशित करने में सफल रहेंगे कि आप कहीं ज़्यादा काबिल हैं कहीं ज़्यादा कैलिबर वाले हैं जितना की वो सोच रहे थे अगर तीन तारीकों कोई चुनाओ करने की जुर्यत पड़ती है तो सत्य के साथ जाएं असत्य के साथ बिल्कुल मच जाईएगा तीन फरवरी को आप कुछ गंभीर विश्यों का अध्यान भी कर सकते हैं चार फरवरी को हला की किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी लेकिन फिर भी आपका मन अंदर से थोड़ा उदास रहेगा ये उदासी एक दिन की है अताह इसे दिल पर ना लें अपने आपको सैयमित रखें और नियंत्रित रखें अपने आपको सयमित इस माइने में रखना है कि अपने मन की बातें दूसरों से शेयर ना करें किसी विक्ति को राय देने की कोशिश ना करें और राय लेने की कोशिश भी ना करें शान्ती से रहें अपने आप में रहें जितना जदा आप अपने आप में रहेंगे उतना समझाओं से बचे रहेंगे ओवराल प्रेम समंधों के लिए एक और तीन तारिक सबसे बढ़िया हैं दो तारिक सामान नहां और चार तारिक अच्छी नहीं है जबकि व्यापार के दृष्टी से एक दो तीन बढ़िया तीतिया हैं चार तारिक अच्छी नहीं है तो दोस्तों ये था दैनिगराशी फल एक दो तीन और चार फरवरी के लिए मेरा कारक्रम आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताईएगा वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा धन्यवाद नमस्कार